Begusarai जिले के किसान इन दिनों खेती के क्षेत्र में आगे तो बढ़ रहे हैं, लेकिन अब यहाँ के किसान पारंपरिक खेती से हटकर कुछ अलग खेती यानी सब्जी की खेती की ओर अपना रुख अपना रहे हैं। ऐसे ही कई किसान नावकोठी प्रखंड में हैं। तो नावकोठी प्रखंड के एक किसान जितेंद्र महतो हैं, ये बैगन की खेती करते हैं ऐसा कहा जाता है। और कृषि विज्ञान का भी केंद्र का भी कहना है कि बैगन की खेती काफ़ी कॉस्टली होता है और किसान को कमाई तो होती है, नुकसान भी ज़्यादा होती है। तो जितेंद्र जी हमारे साथ हैं, इनसे सबसे पहले ये बताएं आइडिया कहाँ से आया बैगन की?
ये कृषि मेला में गए अगल बगल किसान से देखे सीखे उनसे क्या कैसे करना है नहीं करना है। तो उनसे देख करके सीख करके उसके बाद हम चालू किए ये खेती।
कहाँ जो कितने बीघा में लगा रहे हैं?
अभी तो एक बीघा में लगा है।
जैसे एक कट्ठा में आपने बैगन लगाया तो कितना लागत लग गया एक कट्ठा लगाने में?
एक कट्ठा लगाने में पंद्रह सौ दो हज़ार रुपया लगता है। दवा गाछ सब चीज़ करने में।
कितने कितने दिनों तक बैगन देते रहता है?
ये आठ महीना दस महीना तक देते रहता है।
अगर जैसे बैगन में हर महीने जो है कुछ ना कुछ करना होता है, उसमें कितना खर्च होता है?
तो उसमें मान के चलिए ना जो दो हज़ार पच्चीस सौ तीन हज़ार के लपेट खर्चा था खुरपी कोदाल खाद उद लेकर के दवा और लेकर के इसमें
खुरपी खुरपी और क्या? महीने महीने में कितने बार बैगन तोड़ते हैं?
महीने में जो है सो मान चलिए पाँच बार बैगन टूटता है।
यानी सप्ताह में एक बार टूट जाता है।
सप्ताह में एक बार टूट जाता है एक कट्ठा में एक क्विंटल बैगन निकलता है।
बैगन का बाजार मूल्य क्या मिल जाता है?
बाज़ार का मूल्य अभी तो कम पड़ गया है बीस पच्चीस अभी होता है और जैसे होली के टाइम में जो होता है चालीस पचास साठ रुपये किलो मिल जाता है भाव।
हाँ। अगर कमाई की बात करें तो एक कट्ठा में एक बार जैसे बैगन तोड़े तो कितना एक क्विंटल बैगन निकाल जाए तो कितने कितना मिल?
एक क्विंटल बैगन मिलता है तो मान चलिए कि भाव पर तो निर्भर करता है जैसे चालीस हुआ तो चार हज़ार रुपया हुआ बीस हुआ तो दो हज़ार रुपया हुआ।
हाँ। अमूमन दो तीन हज़ार के आसपास हो ही जाता।
हाँ दो तीन हज़ार आ जाता है उसमें कट्ठा में।
जैसे काफ़ी कॉस्टली बात कहा जाता है कि बैगन की खेती हो, होती है, रिस्की खेती है, तो रिस्क क्या लेना पड़ता है इसमें?
रिक्स यही लेना पड़ता है जो मुड़सुखा नहीं पकड़े इसमें सफ़ेद मकड़ी नहीं हो लाल मकड़ी नहीं हो इसी को देख रेख करना पड़ता है।
हाँ। हम्म। कौन सी खाद का प्रयोग करते हैं?
खाद तो मान के चलिए अभी तो जैविक हल्का फुल्का देते हैं उसके बाद डी ए पी हो गया पोटास हो गया यही सब चलाते हैं।
जैविक खाद का क्या फ़ायदा मिलता है इस बैगन में?
जैविक खाद में हरा भरा रहता है माटी हल्का रहता है उसमें।
उपज अच्छी अच्छी में।
उपज अच्छी होती है इसका ग्रोथ जो होता है ना जल्ला वो जल्ला बहुत विकास करता है उसमें।
तो आपने सुना कि जितेंद्र जी का कहना है कि जैविक खेती से जो है बैगन में जो है ग्रोथ रेट अच्छा मिल पाता है और इनके कमाई की बात की जाए तो एक बीघा में बैगन की खेती से तकरीबन एक से डेढ़ लाख से अधिक की जो है महीने की कमाई हो जाती है। लेकिन इनकी जो कमाई है सबसे ज़्यादा बाज़ार मूल्य पर निर्भर करती है और बैगन का जो बाज़ार मूल्य है बीस से लेकर साठ तक बेगूसराय का बाज़ार रहता है। तो ज, ज, तो ऐसे में होली के समय या पर्व त्यौहार के समय में ज़्यादा कमाई हो पाती है, लेकिन अमूमन के दिनों में कम कमाई होती है। बेगूसराय से local18 के लिए नीरज।